हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ doormat, जिसे बनाने के लिए देखिए मैंने इसमें साड़ी ली हुई है और चुन्नी भी। जो भी आपके पास बेस्ट कपड़ा हो उससे आप बना सकते हैं। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, सबसे पहले मैं इस पार्ट्स को आपको बताऊंगी। तो ये देखिए यहाँ पे मैं इस तरह से और इसमें से ऐसे, ये देखिए स्लिप not बना ली मैंने, एक फंदा यहाँ से, एक फंदे से मैंने स्टार्ट किया इसको। आप देखिए यहाँ से मैं फंदे बढ़ाऊंगी, तो ऐसे घुमाया, इस फंदे को बुन लिया, पलट लिया इसको। अब यहाँ से ऐसे घुमाएंगे इस तरीके से, दोनों तरफ से एक एक फंदा बढ़ाते हुए इसको बनाना है। ये देखिए ऐसे, इस तरीके से दोनों तरफ से एक एक फंदा बढ़ाएंगे और इस धागे को इसी में, कपड़े की पट्टी को इसी में लपेट लेंगे ताकि ये साफ रहे बैक साइड से भी। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से इसको बनाना है। और देखिए जितना बड़ा आपको चाहिए, ये मैंने छब्बीस फंदे का बनाया है। पच्चीस या छब्बीस फंदे से आप बना सकते हैं या फिर ज़्यादा भी आप कर सकते हैं, इकतीस फंदे का या चौबीस फंदे का, जो भी आप इसमें रखना चाहें फंदे वो आप ले लीजिए। उसके बाद हमने इसको क्लोज कर दिया। ये देखिए ऐसे दो का एक करते हुए इस तरीके से सभी फंदे बंद कर देंगे ऐसे। ये देखिए इस तरह से ये मैंने बना लिया ऐसे। ये देखिए इस तरह के पार्ट्स मैंने इसमें दस लगाए हैं। ये देखिए, अब देखिए मैं ये वाला पार्ट्स बताऊंगी। तो इसके लिए देखिए ये वाला मैंने एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात लगाए हुए हैं टोटल। तीन ऐसे सीधे लगाए हुए हैं और चार ऐसे लगाए हुए हैं। तो यहाँ से इसी तरीके से इसको भी बनाएंगे। एक फंदा डाल के दो हो गए, बढ़ा लिया इधर से, एक इधर से बढ़ाएंगे, तीन हो गए ऐसे। दोनों तरफ से एक एक फंदा बढ़ाते हुए बनाएंगे इसको। और देखिए इसको एक फंदे से स्टार्ट किया है मैंने और एक पे ही इसका एंड कर देंगे हम ऐसे।
ये देखिए इस तरीके से जितना बड़ा आपको चाहिए वो आप इसी तरीके से बना लीजिए। ये देखिए जब आपके फंदे यहाँ पे पूरे हो जाए तो उसके बाद आप यहाँ देखिए मैंने ये सात फंदे कर लिए। अब मैं घटाना बता देती हूँ आपको इसी में। ऐसे इधर दो का एक कर दिया और ये वाले फंदे ऐसे ही बुन लेंगे। ये देखिए इस साइड भी दो का एक कर देंगे। ऐसे फंदे घटाने हैं इसमें। आप देखिए इधर से ऐसे ही बुन लेंगे, एक रो में फंदा घटाना है सिर्फ। ये देखिए इधर बना लिया, उसके बाद देखिए यहाँ पे ऐसे दो का एक और इधर भी दो का एक। ये देखिए ऐसे बना के कंप्लीट करने हैं। जब देखिए तीन फंदे रह जाएंगे तो तीन का एक कर देंगे लास्ट में। ये देखिए इस तरह से। और इस कपड़े की पट्टी को कट करके इसके अंदर से निकाल देंगे। और देखिए इसी तरीके से मैंने ये सब पीस बना के और देखिए इनको मैंने सेट कर दिया। देखिए तीन ये करे, उसके बाद फिर ये दो, फिर तीन बीच में बड़ा है ये, फिर उसके बाद दो और उसके बाद ये तीन, और देखिए दो इधर और दो इस साइड। तो ऐसे मैंने इसको बना के कंप्लीट किया है। उल्टे तरफ से सभी पार्ट्स मैंने देखिए जोड़ दिए हैं, सिल दिए हैं और इसी तरीके से कंप्लीट करके।